देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुड़िन दा खबरे मंद्री नवाब मलीक को तिन मार्च तक प्रवर्द निदेश आले की हिरासत में भेजा था इसका विस्तुत आदेश आज शुकरवार को उपलप्त कराया गया अदालत ने अपने आदेश में कहा है कि रिपोर्ट से ऐसा प्रतीत होता है कि आरोपी ने महत्ववपुन पहलू पर जांच में सहयोग नहीं किया है वही तबियत खराब होने के चलते मलीक को आज अस्पताल में भर्ती कराया गया है तो मुख्य मंत्री उद्व ठाकरे ने युक्रेन में फसे महाराष्ट के नागरिकों को सुरक्षित वापस लाने के लिए किंद्र सरकार से समन्वा इस्थापित करने के निर्देश मुख्य सचिव देवाशिश चक्रवर्ती को दिये है उधर प्रदेश भाजपो पाध्यक्ष चितरावाग ने युवती से दुशकर्म वजबरन गर्पपात मामले में रगुनात कुचिक को ततकाल गिरफतार करने की मांग की है इसी बीच महाराश्चो बोर्ड ने कक्षा बारवी के भाशा विशेयों की परिक्षाओ की तारिख में आंशिक बदलाव किया है प्रदेश के इन पाजबडी खबरों को पिस्तार से जानने के लिए बने रही आप हमारे साथ मनी लॉंडरिंग के एक मामले में महाराश्चो के मंतरी नवाप मलीक को एडी की हिरासत में रिमान पर लेते हुए एक विशेश अदालत ने कहा कि प्रतम दृष्ट्या ये मानने के लिए उचित आधार है कि मलीक के खिलाफ आरोप अच्छी तरह सिस्थापित है धन्शोधन निवारन अधिनियम से संबनित मामलों के सुनवाई के लिए नामित विशेश नयदिश आरेन रोकडे ने ये भी कहा कि अपरात की जांच के लिए परियापत समय दिये जाने की आवशकता है और मलीक की हिरासत में पूछताश आवशक है अदालत ने बुधवार को राकापा के वरिश्ट नेता मलीक को 3 मार्च तक प्रवर्ता निदेशाले की हिरासत में भेजा था इसका विस्तूत आदेश शुकरवार को उपलत कराया गया अदालत ने अपने आदेश में कहा है कि रिपोर्ट से ऐसा प्रतित होता है कि आरोपी ने महत्वो प्रुना पहलू पर जाज में सहयोग नहीं किया है इसलिए प्रतमदुष्ट्या ये मानने के लिए उचित आधार है कि आरोपी पीमले के तहट अच्छी तरह से स्थापित है अदालत ने माना की जाज अभी शुरुवाती चरण में है और मलिक को हीरासत में लेकर पूछताच करना अपराद में शामिल सभी प्रभाओं का पता लगाने के लिए आवश्चक है अपराद की आये पिछले 20 वर्षो या उससे अधिक समय से चली आ रही है इसलिए अपराद की जांच के लिए प्रियाप्त समय दिये जाने के आवशकता है इडी का मामला राष्ट्य जांच एजनसी द्वारा हाल ही में एक भगोड़े गैंक्स्टर इब्राहिम और अन्य के खिलाब दर्च प्राथमी की पर आधरित है एनाये ने गैर कानूनी गतिवीधी अधिनियम की धाराओं के तहत आपराधिक शिकायत दर्च की थी प्रवरतर निदेशाले द्वारा गिरफतार किये जाने के दो दिन बाद महराष्ट सरकार में मंत्री वाए न्सिपी नेता नवाब मलीक को अस्पिताल में भरती कराया गया है वो मुमई के जेजे अस्पिताल में भरती है हलाकि उन्हें किन कारणों से अस्पिताल में भर्ती किया गया है इसकी जानकारी अभी तक नहीं मिली है उन पर दाओद इबराहिम के करीबी से संपत्ती खरिदने का आरोप है प्रवतर निदेशाले ने मलिक की गिरफतारी के बाद पुरी कहानी का परदाफाश किया था इडी ने कोर्ट में बताया था कि मंतरी नवाब मलिक ने कथी तरूप से मुनिरा प्लंबर से 300 करोड रुपे का प्लोट कुछ लाख रुपे में एक कमपनी के जरिये हड़ पा था इस कमपनी का नाम सॉलिट्स इन्वेस्ट्मेंट प्राइवेट लिमिटेड है और कमपनी का मालिक मलिक परिवार है इडी ने आरुप लगाया कि मलिक ये कमपनी भगोडे डौन दाओद इब्राहिम की बहन हसीना पारकर और डी गैंग के अन्य सदस्यों के सहीयोग से चलाते रहे है इस समन में मुनीरा प्लंबर ने इडी को दिये बयान में बताया कि कुरला में गोवाला कमपाउंड में उनका तीन एकड का प्लोट था इस जमिन पर अवयत कबजे को खाली कराने और विवादों को निप्टाने के लिए सलिम पटल ने उससे 5 लाख रुपे लिये थे लेकिन उसने ये जमिन थर्ड पार्टी को बेज दी जबकि सलिम को कभी प्रॉपर्टी को बेजने के लिए नहीं कहा गया था यहीं नहीं 18 जुलाई 2003 को जमिन के माली काना हक ट्रांसफर करने से सम्मंदित कागस पर ही हस्ताक्षार नहीं किया था उन्हें इस बात की भनक ही नहीं थी कि सलिम पटल ने ये जमिन किसी दूसरे को बेज दी है वही जमिन से जुड़े कागजातों को खंगालने के बाद इडी को पता चला कि इसके पीछे सरदार शावाली खान है जो 1993 के मुंबई बम धमाके का आरोपी है मुख्य मंत्री उध्व ठाकरे ने युकरेन में फसे महाराश्टा के नागरिकों को सुरक्षित वापस लाने के लिए केंद्र सरकार से समन्वाई स्थापित करने के निर्देश मुख्य सचिव देबाशिष चक्रवाति को दिये है रूस द्वारा युकरेन पर हमला किये जाने के बाद मुख्य मंत्री ने महाराश्टा से उध्योग, शिक्षा, व्यवसाई के लिए युकरेन में गए नागरिकों की सुरक्षित वापस लाने के लिए विदेश मंत्राले से व्यवस्तित रूप से समन्वाई करे ठाकरेने प्रशासन को युकरेन में फसे विद्यार्थियों को वापस लाने के लिए प्राथमिक्ता से केंद्र सरकार से बाच्चित करने का आदेश दिया है इसके पहले राज्यक के उच्चवत अकनी की शिक्षा मंत्री उदे सामन्त ने युकरेन में फसे माहराष्ट के 1200 विद्यार्थियों की घरवापसी के लिए प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी को पत्र लिखा था इसे बीच कॉंग्रेस पार्टी ने भी युकरेन पर रुसी हमले के मामले में सरकार की आलोचना की है सांसद वलेखक शशी थरूर ने कहा है कि भारत को रुस और अमिरिका के बीच मध्यस्तदा करनी चाहिए इसके साथ युकरेन में फसे भारतिय चातरों को वहां से निकालने की मांग करते हुए इस मुद्दे पर सरकार की आलोचना की है युद्ध के दूसरे दिन कई चातरों ने अपने घरवालों को फोन पर ताजा हलाती जान कर दी और कहां कि यहां की स्थिती बेहत खराब है प्रदेश भाजपा अपाध्धेक्ष चित्रवाग ने युवती से दुशकर्म वजबरन गर्भपात मामले में पुने के शिवसेना के उपनेता तथा राज्य के निवनदम वेतन सलाकार समिती के अध्धेक्ष रगुनात कुछी को ततकाल गिरफतार करने की मांग की है प्रदेश भाजपा कारियाले में चित्रा ने कहा कि पीडित युवती को नय दिलाने के लिए राज्य के गुरुह मंत्री दिलिपल से पार्टिल से अगले साथ दिनों में मामली की समिक्षा करके पुलिस को उचित निर्देश देने की मांग की है चीतरा ने कहा कि रगुनात के खिलाफ मामला दर्ज हुए आठ दिन बिद गया है लेकिन उन्हें अभी तक गिरफतार नहीं किया गया है पुने में 16 फरवरी को रगुनात के खिलाफ मामला दर्ज हुआ था जिसके बाद 21 फरवरी को उन्हें जमानत मिल गई पुने पुलिस ने रगुनात को जमानत न मिलने देने के लिए कोई प्रयास भी नहीं किया चीतरा ने बताया कि यूवती से साल 2016 से पुने की रांकापनेता वैशाली नागवडे के पती बाला साहिब नागवडे ने कई बार दुशकर्म करके वीडियो तयार किया था इसके बाद इसी वीडियो के आधार पर यश्वंत्राव चभान प्रतिष्ठान के दत्ता बाला सराफ ने यूवती को ब्लैक मिल कर अत्याचार करने लगे बाद में पीडिता ने बाला साहब और बाला सराफ के अत्याचार की जान करी शिवसेना नेता रगुनात कुछी को दी तो रगुनात ने युवती को नय दिलाने का भरोसा दिलाया, बाद में रगुनात ने भी युवती से समंद बनाया, जिसे युवती गर्भवती हो गई, फिर रगुनात ने ही युवती का जबरन गर्भपाद भी कराया माहराश्र बोर्ड ने कक्षा बारवी के भाषा विशेव की परिक्षाओं की तारिक में आंशिक बदलाव किया है इसके तह़त 5 और 7 मार्च को होने वाली भाषा विशे की परिक्षा है अब 5 और 7 अपरेल को आयो जित होगी राज्य की स्कूली शिक्षा मंतरी वर्षा गायकवार ने ये जान करी दी है महराश्य बोर्ड के अनुसार 5 मार्च शनिवार के दिन प्रथम सत्र में होने वाली हिंदी और द्वितिय सत्र में होने वाली जर्मन, जापानी, चीनी और पार्शियन विशे की परिक्षा अब 5 अपरेल मंगलवार को आय जित होगी जबकि 7 मार्च सोमवार के दिन प्रथम सत्र में होने वाली मराठी, गुजराती, पंजाबी, बंगाली, कंणड, सिंधी, मल्यालम, तामिल, तेलगु विशे और द्वितिय सत्र में होने वाली उर्दू, फ्रेंच, स्पैनिश और पाली विशे की परिक्षा अब 7 अपरेल के अनुसार ही होगी, वही माहराष्टर बोड की कक्षा दस्वी की परिक्षा के समय सरिनी में कोई बदलाव नहीं किया गया है। शुरू हो गया है। तो मध्यप्रदेश के इंदोर सिद बान गंगा इलाके में संसनी खेश हत्यकान का खुलासा हुआ है। दस दिन से लापता ड्राइवर की लाश उसी के घर में खुदाई के बाद बरामत की गई है। वही जम्मू कश्मीर में उपराज जपाल मनोच सिना बाल बाल बच्चे उनकी कारवारा नसी में दुरगटना घरस्त हो गई थी। उधर सुप्रीम कोट ने केंदर सरकार से बिटकोईन पर अपना रुक्स पष्ट करने को कहा है कि ये वैद है या वैद है। इसी बीच प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी ने बजट वेबिनार को संभुधित करते वे कहा कि बिते कुछ सालों से भारत अपने रक्षक शेत्र में जिस आत्मा निर्भरता पर बल दे रहा है उसका कबिट्मेंट आपको इस साल के बजट में भी दिखेगा। करने में भी कुछ कर्मचारियों की भूमिका रही अभी इन कर्मचारियों को नौकरी से निकलना इंजिनिरिंग डिपार्टमेंट ने शुरू कर दिया है। कर ली है। इनको कभी भी बहार का रास्ता दिखाया जा सकता है। डिपार्टमेंट में 400 आउट्सोर्स कर्मचारियों है। इसके अलावा रेगुलर कर्मचारियों पर भी एसमा के तहत कारवाई होगी। पंजाबा एंड हरियाना है कोट के बाद चंडिगड की प्रशासक बनवारिलाल पुरोईत ने भी प्रशासन के अपसरों को फटकार लगाई थी। बतादे की मामले की पूरी जाच के लिए एक कमिटी का गठन किया गया है। स्वतंत्र एक्सपर्ट को इस कमिटी में शामिल किया जाएगा। हर्ताल के दवरान किस तरह का नुकसान इलेक्ट्रिकल सिस्टम को हुआ। इसकी रिपोर्ट यह कमिटी 15 दिनों में प्रशासन को सोपेगी। इन दोर के बानगंगा इलाके में संसनी के जथ्याकान का खुलासा हुआ है। दस दिन से लापता ड्राइवर की लाश उसी के घर में खुदाई के बाद बरामत की गई है। जानकारी की अनुसार दस दिन से बानगंगा इलाके के उम्री खिडा के पास कांकड में रहने वाले बबलू का कुछ पता नहीं था। बबलू ड्राइवरी करता था। उसकी पतनी सुनिता ओर्फस सोनु ने 14 फरवरी को पती की गुमशुदगी का मामला भी दर्श कराया था। बताया था कि 7 फरवरी से उसका पती घर नहीं लवटा है। पुलिस को जाच में पता चला कि बबलू आए दिन पतनी सोनु के साथ मारपिट करता था। सोनु की रिजवान नाम के युवक के साथ दोस्टी थी, दोनों ने बबलू को रास्टे से हटाने का प्लान बनाया। उसी की अनुसार पतनी ने दाल बाटी बनाई और उसमें दोनों ने जहरीला पदार्त डाल कर बबलू को खिला दिया। बबलू की लाश को चुपाने के लिए पहले बबलू की हाथ पर को अलग-अलग काटा और धड़ को घर में खुदाई कर दफना दिया। पूरे मामले में रिजवान और उसके रिष्टेदार भाईयों की मदद भी ली गई। बेटे से पूछताच की गई तो पता चला कि सोनु ने रिजवान के साथ मिलकर बबलू की हत्या की थी। हत्या के बाद लाश को टुकडो टुकडो में काट कर अलग-अलग जगों पर फेक दिया था और बचे विए हिस्से घर में खुद कर गार दिये थे। पुलिस ने खुदाई के बाद लाश बरामत कर ली है, सोनु को गिरपतार किया गया है, बेटे प्रशान को भी हिरासत में लिया गया है क्योंकि उसने हत्या के मामले को छिपा कर रखा था। जम्बू कश्मिर के उपर आजपाल मनुच सिना की कार शुकरवार सुबह वारानसी में दुरगटना ग्रस्त हो गई, सयोग अच्छा रहा की हाथसे में उपर आजपाल को कोई चोट नहीं पहुची, उपर आजपाल मनुच सिना वारानसी से अपने ग्रुह नगर पूर जा रहे थे, राजगाट पूल के धलान पर लगाय गये लोहे के पिलर से उनकी कार के टक्कर हो गई, लोहे के पिलर के बीच से वहाँ निकालने के चक्कर में गाड़ी का बाया हिस्सा क्षातिग रस्त हो गया, कार का एक चक का पंक्चर भी हो गया, पड़ाव पिके हश्विनी पांडे ने बताए कि हाथसे में किसी को चोट नहीं लगी है उपराज्यपाल मनुच सिना शुकरवार को गाजीपूर के जमानिया मुहम्मद अबाद समित अलग-अलग विदान सबा क्षेत्रों में निर्दारीत कारेकरों में में शामिल होंगे सुपरिम कोट ने केंद्र सरकार से आज कहां कि वह बिटकोईन पर अपना रुख सपष्ट करे कि ये वैद है या वैद है मौजुदा समय में देश में क्रिप्टो करेंसी की इस्तिमाल पर कोई प्रतिबन नहीं है और नहीं इनका कोई नियमन है जस्टिस डिवाई चंद्रचूर और जस्टिस सुर्यकांत की दो सदस्य खंडपीट ने अधिकता सॉलिसिटर जनरल ऐश्वरिया भाटी से कहां कि आपको अपना रुख स्पष्ट करना होगा खंडपीट केंद्र सरकार के खिलाफ अजेब भरदवाज द्वारा दायर याचिका पर सुनवाई कर रही थी वकिल शोयब आलन ने भरदवाज की मनजूरी की गई जमानत याचिका खारिस करने की मांग की एश्वर्य भाटी ने खंडपीट को बताया था कि ये मामला 87,000 बिटकोईन से जुड़ा है और आरोपी जांच में सहयोग नहीं कर रहा है और उसे कई समन भेजे गए है मामले की सुनवाई कर रहे जजो ने आरोपी को जांच अधिकारे से मुलाकात करने का निर्देश दिया और जांच में सहयोग करने के लिए कहा इस पर खंडपीट ने कहा कि ये अवैध है या नहीं खनपिट ने कहा कि जांच अधिकारी आरोपी के जांच में सहीयोग करने के समद में सिती रिपोर्ट पेश करेंगे मामले की सुनवाई अगले चार सपतह के लिए स्थगित कर दी गई है खंड पिट ने साथ ही कहा कि आरोपी के गिरफतार न करने का अंतरिम आदेश अगली सुनवाई तक मानने रहेगा। क्रिप्टो करेंसी के संदर्ब में भारती रिजर्फ बैंक के आदेश को मार्च 2020 में पल्टा गया था। प्रधान मंतरी नारेंडर मोदी ने बजट वेबिनार को संबोधित करते हुए कहा कि बीदे कुछ सालों से भारत अपने रक्षा क्षेत्र में जिस आत्म निर्भरता पर बल दे रहा है। उसका कमिट्मेंट आपको इस साल के बजट में भी दिखेगा। गुलामे के कालखंड में भी और आजदी के तुरंद बाद भी हमारी डिफेंस मैनुफेक्चरिंग की ताकत बहुत ज्यादा थी। दुसरे विश्वय युद्ध में भारत में बने हतियारों ने बड़ी भूमी का निभाई थी। बीते कुछ वर्षों में भारत अपने र प्रतिशत सिर्फ घरेलू उद्यों के लिए रखा गया है। पब्लिक अंडर्टेकिंग्स का निर्मान किया था। आज ये तेजी से व्यापर का विस्तार कर रही है। ने मार्केट में पहुच रही है। ये भी बहुत सुखद है कि बिते पांच से छे सालों में डिफेंस एक्सपोर्ट में हमने छे गुना वृद्धी की है। इस समय पूरी दुनिया की नजर रूस और युक्रेन के बीच जारी जंग पर लगी हुई है। कि उपर कबजे की जंग अंतिम चरण में है। इसी बीच अमेरिकी खुफी आजंसियों ने दावा किया है कि रूस के 10,000 से ज़्यादा पैरेट उपर युक्रेन के राश्टरपती जेलेंस्की को अगवा करनी की योजना बना रहे है। वही युक्रेन ने रूस के खिलाफ अपने देश के आम लोगों को भी मैदाने जंग में तनात करने का आदेश दे दिया है। युक्रेन के लड़ाई गंबिर हो गई है। रूसी सेना दवारा युक्रेन पर किये गए हमले में बहुत से लोग अपनी जान गवा चुके है। करने के लिए मजबूर करेंगे। खबरों के मुताबिक युक्रेन की राजधानी क्यू में शुकरवार सुबह चार बजे से रूस के अमले शुरू हो गए। क्यू में आसमान से आग बरस्ती हुई दिखाई दी। रूसी सेना ने क्यू में 6 बार मिसाइल अटक किया। हलाकि इस दवरान एक रूसी विमान को युक्रेन की सेना ने मार गिरा है जो की एक रिहाईशी बिल्डिंग पर आकर क्रैश हुआ और वहाँ आग लग गई। हाइबर अटेक भी किया है जिसके चलते रूस की कई वेबसाइट ठफ हो गई है। यूक्रेन ने रूस के खिलाप अपने देश की आम लोगों को भी मैदानी जंग में तैनात करने का आदेश दे दिया है। राश्ट्रपती व्लादी मिर जेलेस्की ने ये फैसला किया इसके अलावा 18-60 साल के लोगों को यूक्रेन छोड़ने पर भी रोक लगा दी गई है। लगातार रूसी हमलों से यूक्रेन बुरी तरह घिरा नजर आ रहा है। लेकिन उसके होसले अभी पस्त नहीं हुए है। राश्ट्रपती जेलेस्की ने रूस की हतियार डालने की धमकी को फिर ठुकरा दिया है। आम लोगों को मैदाने जंग में उतरने के फर्मान से साफ है कि यूक्रेन आसानी से हर मानने वाला नहीं है। जेलेस्की की अधिकारिक वेबसाइट ने आम तैनाती का आदेश प्रकाशित किया है। इसमें जंग के लिए आम लोगों को भी तैनात करने का होकम है। यूक्रेन के सीमा रक्षा सेवा के प्रमुक डैनियल मैशिकों ने आदेश जिया कि 18-60 साल के पुरुष देश छोड़कर नहीं जा सकेंगे। उन्होंने फेस्बुक पोस्त पर लिखा कि युद्ध को देखते विए इस आयुवर्ग के पुरुषों को देश छोड़ने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। रुपया घबरायनी और बगैर इजाज़त सीमा पार करने का प्रयास न करे। रूस लगातार बंबारी कर यूक्रेन को भारी नुकसान पहुचा रहा है। यूक्रेन ने भी कई रूसी विमानों वसैनिकों को मार गिराया है। अपील को ठुकराते हुए यूक्रेन सीमा में टैंक के साथ अपनी सेना बेजी है। हाला कि यह पहली बार नहीं है जब सयूक्त राश्टर दो देशों के बीच शानती स्थापीत करने में नाकाम रहा है। इससे पहले भी कई युद्ध सयूक्त राश्टर की विपलता की वज़ा से हुए है। दुविती य विश्वय युद्ध की समापती के बाद 24 अक्तुबर 1945 को अमेरिका रूस साइथ 50 से अधिक देश सन फ्रांसिसको में एक जूट हुए और उन्होंने एक दस्तावेश पर हस्ताक्षर किया। इसको स्थापीत करने के लिए एक संगठन बनाने की बाद कही गई इसी के चाथ सैयुक्त राष्टर संग का गठन हुआ। इसी के बाद सैयुक्त राष्टर की स्थापना हुई सैयुक्त राष्टर सुरक्षा परिशत का मुख्य मकसद पूरी दुनिया में शांतिय और सुरक्षा सुनिश्चित करना है। सुरक्ष प्रदान मंत्री इम्रान खान रूस की महमन नवाजी का लुत्फ उटाने पहुचे है वही दूसरे और अमेरिकाने पाकिस्तान के नैशनल बैंक पर 55 मिलियन डॉलर यानि करीब 414 करोड रुपे का जूर्मान लगाया है इस संबन में जारी रिपोर्ट के अनुसार US Federal Reserve और New York State Department of Financial Services ने यह जुर्माना एंटी मनी लॉन्रिंग नियमों का उलंगन करने पर लगाया गया है पाकिस्तान के लिए यह खबर किसी सर्जिकल स्ट्राइक से कम नहीं क्योंकि उसकी माली हालत इन दिनों बहत खराब है और वह दुनिया के अन्य देशों में कटोरा लिये फिर रहा है उपर से अपनों के भी बगाओती तेवर ने इमरान खान की हलत पतली कर दी है न्यूयोर्क के नियामक की ओर से कहा गया कि नैशनल बैंक आप पाकिस्तान और उसकी नियूयोर्क शाखा नियूयोर्क स्टेट डिपार्टमेंट आप फाइनेशियल सर्विसेज के साथ किये गए एक सहमती आदेश के अनुसार 55 मिलियन डॉलर का जुर्माना देने पर सहम हुए है रिपोर्ट में बताया गया कि नैशनल बैंक आप पाकिस्तान ने बार बार नियामक चेताउनियों के बावजुद अपने नियूयोर्क शाखा में गंभीर अनुपालन कर्मियों को वर्षों तक बने रहने दिया गौरतलव है कि 1949 में स्थापित कराचिस्टित दर्शक देख सकेंगे कोरोना संक्रमन के कारण दोनों देशों के जवानों की बीच प्रति दीन शाम को होने वाली रिट्रिट सेरिमनी दर्शकों के लिए बन कर दी गई थी अब कोरोना का प्रकोप काम होने के बाद BSF ने इससे शुरू करने का फैसला लिया हालाकि रिट की परेट के बाद संबन पुर्वक राष्ट्रिय अद्वज उतारने की रस्मन इभाते थे सितंबर 2021 में रेटरिट शुरू कर दी गई लेकिन 6 जनवरी को एक बार फिर इसे दर्शकों के लिए बन कर दिया गया था कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर यह फैसला लिया जाता रहा अटारी वागा बॉर्डर पर प्रति दीन शाम को रेटरिट सेरेमनी होती है इसमें सीमा सुरक्षा बल के जवान और पाकिस्तान की ओर से वहा के जवान भाग लेते है भारत पाकिस्तान की जॉइंट चेक पोस्ट अटारी पर दर्शक दिरगा है इसमें 25,000 के लगब के बीनियों से नमश्कार